Asalam O walikum, Wellcome TO RSG Guider. मैं हूं आपकी टीचर माहिम मदद अली और आज की हमारी class होने वाली है पेन टूल के ऊपर कि पेन टूल में हमें क्या-क्या टूल्स और मिलते हैं, उससे हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो वो हम आज की class में देखेंगे। So let's start.
अब हम देखते हैं कि पेन टूल का काम क्या होता है। जब हम अपने टूल बार में आते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है पेन टूल, जिसका शॉर्ट की होता है पी। जब हम इस पर प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर हमें एक पेन टूल और एक एंकर पॉइंट टूल का एक ऑप्शन नजर आ रहा है। अब एंकर पॉइंट टूल क्या होता है वो अभी फिलहाल हम डिस्कस नहीं करते, हम देखते हैं कि पेन टूल को हम किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने आर्ट बोर्ड पे आते हैं तो आप देखेंगे मेरा जो कर्सर है वो इस टाइप का बन जाएगा और अब मैं यहाँ पर जैसे कि एक डॉट लगाती हूँ तो ये मेरा एक एंकर पॉइंट है। जब भी मैं जो है वो एक बार क्लिक करूँगी तो यहाँ पर एक डॉट बन जाएगा जिसको हम बोलते हैं एंकर पॉइंट। अब मैं अपने कर्सर को नीचे लेके जाती हूँ तो आप देखेंगे कि ये एक लाइन बन रही है। अब ये लाइन जो है वो आप किसी भी डायरेक्शन में बना सकते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी जो लाइन है वो बिल्कुल स्ट्रेट बने तो आप प्रेस करेंगे शिफ्ट तो आपकी जो लाइन है वो बिल्कुल स्ट्रेट बनेगी इस तरीके से। और जब आप शिफ्ट को छोड़ देंगे तो फिर आप जो है वो किसी भी डायरेक्शन में अपनी लाइन को जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं एक डॉट यहाँ लगाती हूँ, एक डॉट यहाँ लगाती हूँ, एक डॉट यहाँ लगाती हूँ और एक डॉट यहाँ पर लगाऊंगी। और जब मैं यहाँ पर इसकी पाथ पे इसको ला रही हूँ तो आप देखेंगे इसके कर्सर के नीचे एक सर्कल टाइप का बन रहा है। इसका मतलब ये है कि जब भी आप जो है वो पॉइंट को उसी जगह पे लाते हैं जहाँ से आपने जो अपनी ड्राइंग को स्टार्ट करा था और वो एज इट इज क्लोज हो रहे दोनों पॉइंट्स, तो ये जो है वो आपके कर्सर के नीचे एक पॉइंट बना जाएगा। और जब मैं इस पर एक बार क्लिक करूंगी तो ये आपका एक शेप क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पर हम आते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आप जो है वो इसके अंदर और एंकर पॉइंट जो है वो ऐड करें तो जब आप इसको अपनी पाथ पे लाएंगे तो आप देखेंगे आपके कर्सर के नीचे एक प्लस की साइन बन जाएगी। इस तरीके से आप जो है वो इसमें एंकर पॉइंट्स को ऐड कर सकते हैं। एंड अगर आपको जो है वो एंकर पॉइंट को माइनस करना है तो आप किसी भी एंकर पॉइंट पे आएंगे तो आपका जो कर्सर है उसके नीचे एक माइनस की साइन बन जाएगी। एंड देन आप जब भी इसको किसी भी एंकर पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो ये एंकर पॉइंट जो है वो हट जाएंगे। अब जैसे कि ये एंकर पॉइंट है जिससे जो है वो ये दो लाइंस अटैच है, जब मैं इस पर क्लिक कर रही हूँ तो आप देखेंगे कि ये एंकर पॉइंट जो हमारा था जिससे हमारी लाइन अटैच थी वो हट गया। इसी तरीके से आप एंकर पॉइंट को जो है वो माइनस भी कर सकते हैं और एंकर पॉइंट्स को आप अपने हिसाब से लगा भी सकते हैं। अब जो है वो मैंने यहाँ पर अंडू कर दिया और मैं आपको कोई डिफरेंट शेप को जो है वो बना के दिखाती हूँ। यहाँ पर जो है मैं एक एंकर पॉइंट लगाती हूँ एंड देन मैं यहाँ पर जो है वो एक स्ट्रेट लाइन बनाती हूँ।
यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद अगर आप चाहते हैं कि आप जो है वो यहाँ पर एक कर्व लाइन बनाएं, अब वो कर्व लाइन किस तरीके से बनेगी, जब हम यहाँ पर जो है वो स्ट्रेट आएंगे एंड यहाँ पर एक एंकर पॉइंट लगाएंगे एंड then जो है वो अपने माउस को रिलीज नहीं करना, इसको आपने जो है ना वो ड्रैग करना है, होल्ड करके रखना है और इसको जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में लेके जाना है। तो इस तरीके से जो है वो आप एक कर्व लाइन बना सकते हैं। लेकिन इसके बाद जो है वो आपकी आगे की जो लाइन है वो भी इस तरीके से कर्व बनेगी। और अगर आपको जो है वो कर्व में बनानी है तो आप इसको एज इट इज जो है वो रख सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसको दोबारा से शार्प लाइन में लाना है तो वो आप कैसे लाएंगे। यहाँ पर बीच में एक एंकर पॉइंट है, जब आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो ये जो है वो दोबारा से एक शार्प लाइन बन जाएगी। अब आप देखेंगे कि ये जो है वो एक ओपन शेप बन गया है। अगर हमें दोबारा से जो है वो यही शेप बनाना है इसके अपोजिट में, तो मैं जो हूँ इसकी कॉपी लूँगी। सबसे पहले मैं स्केप के बटन पे क्लिक करूँगी ताकि मेरी जो एक लाइन आ रही थी पेन टूल पे वो हट जाए। अब मैं जाती हूँ डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के अंदर और यहाँ पर क्लिक करती हूँ तो आप देखिए कि मेरा शेप जो है वो कुछ इस टाइप का बना है। अब मुझे लेनी है इस पूरे की कॉपी, तो मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल की हेल्प से इसको सेलेक्ट करूंगी, देन राइट क्लिक करूंगी। राइट क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आएंगे, जहाँ पर एक ऑप्शन होगा ट्रांसफॉर्म और इसके अंदर भी आपको काफ़ी ऑप्शंस मिलेंगे। उनमें से एक ऑप्शन होगा रिफ्लेक्ट का। अब रिफ्लेक्ट पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इस टाइप का पैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आता है प्रीव्यू का। जब आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है ये प्रीव्यू देगा कि ये किस टाइप की आपके पास कॉपी निकल के आएगी। जब नीचे हम आते हैं तो हमारे पास आता है ओके का ऑप्शन। जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो ये आपको इसी शेप की जो है वो रोटेट करके दे देगा। उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन आता है कॉपी का। अब कॉपी के अंदर जो है ये आपको अपोजिट डायरेक्शन में इसकी कॉपी निकाल के देगा। जब हम कॉपी पे क्लिक करते हैं आप इसका प्रीव्यू भी जो है वो यहाँ से देख सकते हैं। अब हम करते हैं कॉपी पे क्लिक तो आपको इसी शेप की जो है यहाँ पर कॉपी आ जाएगी। और अब जो है वो मैं इसको यहाँ पर साइड पे लेके जाती हूँ। हमारे पास जो है वो स्मार्ट गाइड खुला था, इसे जब मैंने इन दोनों को अटैच कर रही थी तो यहाँ पर इंटरसेक्ट लिखा हुआ आ रहा था, तो ये इस टाइप का जो है वो शेप बन गया। अगर आपको इसके अंदर कलर फिल करना है तो आप इसको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल की हेल्प से करेंगे सेलेक्ट एंड देन अपने टूल बार में आएंगे, कलर फिल में जो है वो डबल बार प्रेस करेंगे एंड कोई भी कलर जो है वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं इस तरीके से। इसी तरीके से आप पेन टूल की हेल्प से जो है वो डिफरेंट शेप को क्रिएट कर सकते हैं। अगर जैसे आपने एक एप्पल बनाया, अगर आपको उसी की जो है वो कॉपी लेनी है तो आप रिफ्लेक्ट में जाके इसी तरीके से कॉपी ले सकते हैं ताकि दोनों की जो साइज़ है वो इक्वल हो। एंड इसी तरीके से जो है वो आप एंकर पॉइंट्स की हेल्प से कर्व भी कर सकते हैं, एवरीथिंग जो है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं।
आई होप आपको मेरी आज की class समझ में आई होगी किस तरीके से पेन टूल को यूज़ करना है, उसके अंदर हमें और क्या टूल्स मिलते हैं वो भी सब आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरी आज की class पसंद आई तो मेरी वीडियो को जल्दी से लाइक करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और पास में बेल आइकन को प्रेस करो ताकि मेरी आने वाली न्यू वीडियोज़ की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.